गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है और आज हम पढ़ेंगे पार्ट चार, जिसका नाम है संज्ञा। संज्ञा जिसे हम इंग्लिश में नाउन कहते हैं। चलिए समझते हैं कुछ उदाहरणों के द्वारा, जैसे यह दिल्ली का लाल किला है। अनिल तथा सुनील लाल किला देखने दिल्ली आए हैं। लाल किला देखकर सभी छात्र खुश हैं। इसकी सुंदरता देखने अन्य आदमी और औरतें भी आए हैं। उपर्युक्त वाक्यों में रंगीन छपे शब्द जैसे कि दिल्ली, लाल किला, अनिल, सुनील, छात्र, खुश, सुंदरता, आदमी और औरतें। किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, स्थान, भाव, दशा आदि के नाम हैं। व्याकरण में नाम को संज्ञा कहते हैं। इस प्रकार से किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव, दशा आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। ये संज्ञा की परिभाषा है। अब पढ़ते हैं संज्ञा के भेद। संज्ञा के मुख्यतः तीन भेद होते हैं। जैसे पहला भेद है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा भेद है जातिवाचक संज्ञा तथा तीसरा भेद है भाववाचक संज्ञा। सबसे पहले पढ़ेंगे व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, वस्तु व स्थान आदि का बोध हो, वे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे भारत, दिल्ली, जापान, लंदन, रामायण, कुरान, सोमवार, जनवरी, होली, महात्मा गांधी, चार मीनार आदि। तो ये सभी वे किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि का बोध करा रहे हैं, तो इन्हें कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। दूसरा भेद है जातिवाचक संज्ञा। वे शब्द जो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि की जाति का बोध कराते हैं, जैसे लड़का, लड़की, गांव, नगर, देश, पुस्तक आदि। इन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अंग्रेजी व्याकरण से प्रभावित होकर कुछ विद्वानों ने जातिवाचक संज्ञा के दो और भेद बताए हैं, जो इस प्रकार से है।
जैसे समुदायवाचक संज्ञा, जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के किसी समूह का बोध कराते हैं, उन्हें समुदायक वाचक संज्ञा भी कहते हैं। इसे हम इंग्लिश में कलेक्टिव नाउन के नाम से भी जानते हैं। उदाहरण के तौर पर जैसे भीड़, परिवार, कक्षा, झुंड, टीम, गुच्छा, सेना आदि। दूसरा है द्रव्यवाचक संज्ञा, यानी कि मटेरियल नाउन, जो शब्द किसी द्रव्य या पदार्थ का बोध कराते हैं, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे सोना, कपास, लकड़ी, लोहा, पानी, दूध आदि। अब कुछ विशेष बातें, जैसे भाववाचक संज्ञा को न हम देख सकते हैं और न उसे छू सकते हैं, इसका केवल अनुभव कर सकते हैं। भाववाचक संज्ञा, भाव, दशा, अवस्था आदि का बोध कराने वाले शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं, जैसे बुढ़ापा, गरीबी, अमीरी, जवानी, सुंदरता आदि। इन्हें हम केवल अनुभव कर सकते हैं, ना तो हम इन्हें देख सकते हैं और ना ही हम इन्हें छू सकते हैं। आइए अब कुछ मुख्य बातें जो अब तक हमने पढ़ी, इन्हें फिर से दोहरा लें, जैसे व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद हैं, जैसे व्यक्तिवाचक, जातिवाचक तथा भाववाचक। जातिवाचक संज्ञा के दो भेद और हैं, समुदायवाचक तथा द्रव्यवाचक। भाववाचक संज्ञा का हम केवल अनुभव कर पाते हैं। तो इस पाठ में बस इतना ही। धन्यवाद।